Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में गाइस बात करेंगे bitcoin का एक इंपॉर्टेंट पैटर्न है जो चार्ट में यहाँ पे बन रहा है। वीकेंड पे हम जानते हैं कि वॉल्यूम हमें नॉर्मली कम देखने को मिलता है, तो वो पैटर्न बन सकता है। क्या वो पैटर्न है वो बात करेंगे। बेबी डॉज का अपडेट है वो बात करेंगे। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, microstrategy और टेस्ला, उनकी जो बैलेंस शीट है क्रिप्टो की, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको उसमें से भी आज के वीडियो बताऊंगा। सबसे पहले न्यूज अपडेट्स, फिर हम लोग bitcoin के चार्ट की तरफ आते हैं। पहली चीज बात करते हैं बेबी डॉज। BabyDoge की बात करें गाइस तो तीन तारीख, तेरह, सॉरी, तेरह अप्रैल से लेके तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये रहा आपका तेरह तारीख का कैंडल, इसके बाद ये रहा आपका चौदह तारीख का कैंडल और ये रहा आपका पंद्रह तारीख का कैंडल। तो अगर ये तीन कैंडल की बात करें, करीब करीब साढ़े पैंतीस परसेंट का पंप हमें देखने को मिला है। कई लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो रूमर्स मार्केट में फिर से आ रहे हैं कि शायद बेबी डॉज लिस्ट हो सकता है बाइनेंस के ऊपर। अगर आप देखें तो बेबी डॉज का जो ऑफिशियल हैंडल है उन्होंने भी एक ट्वीट जो है यहाँ पे करा है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने जो टाइम होता है ना उसकी फोटो डाली है कि थोड़ा सा टाइम है बचा हुआ है, लिस्टिंग होने वाली है। तो कई सारे रूमर्स हैं और उसमें से एक चीज़ है शायद बाइनेंस का हमें नंबर आता हुआ दिख सकता है, और अगर वो अपडेट होता है तो यहाँ से और ज़्यादा रैली हमें देखने को मिल सकती है। अब या तो ये हाइप क्रिएट करने का तरीका है जो अक्सर शिबा इनू करता है शिबेरियम के नाम पे, या फिर एक्चुअली ये होने वाला है, वो आने वाले टाइम में हमें पता चलेगा। तो ये रीजन था बाइनेंस के पंप का। दूसरी चीज, आजकल एक, अ, अ, ऐसा पोर्टफोलियो है जो मैं हमेशा देखता हूँ हर थोड़े टाइम बाद क्या हुआ उसका, वो है microstrategy. बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज किया था कि इन्होंने इतना अपना अमाउंट क्रिप्टो में डाल दिया हुआ है, इतना पोर्टफोलियो नुकसान में है। अब हल्का सा मार्केट देखिए रिवर्सल हुआ है, ज़्यादा नहीं, bitcoin मात्र तीस हज़ार पे आया है और अगर आप देखेंगे तो अब इनको प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया है। अभी जो प्रॉफिट है वो है इनको करीब 65 मिलियन का, 1.55% का प्रॉफिट में खाली ये आ रहा है। अब आप देखिए bitcoin जब साठ हज़ार पे पहुंचेगा, इनकी एवरेज बाइंग उनतीस हज़ार के नियर अबाउट है, और जब टू एक्स यहाँ से हो जाएगा तो ये पोर्टफोलियो कितना खतरनाक हो जाएगा। तो microstrategy ने फाइनली प्रूव किया यहाँ पे कि आप लोग जो क्रिटिसाइज हमें कर रहे थे बार बार इतने टाइम से कि भाई हम लोग गलत कर दें गलत कर दें, अब देखो झटके में पैंसठ मिलियन का प्रॉफिट जो है वो हमें यहाँ पे हो रहा है। और अभी तो शुरुआत हुई है, बीटीसी जैसी रिवर्सल लेगा आगे बढ़ेगा तो ये नंबर और बड़ा यहाँ पे होगा। दूसरी तरफ इसका ऑपोजिट टेस्ला का याद है नवंबर में उसने बीटीसी को सेल आउट किया था, तकरीबन तकरीबन bitcoin वहां से 100% ग्रो कर चुका है और उस हिसाब से इनको 500 मिलियन डॉलर का जो है नुकसान यहाँ पे हुआ है। क्यों? क्योंकि वो टाइम पे टेस्ला ने bitcoin को सेल किया था। अब आप देखिए नवंबर से अप्रैल, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, पांच महीने में 500 मिलियन का ये नुकसान कर बैठे। अगर वो टाइम पे bitcoin नहीं निकाले होते तो जितना इन्होंने निकाला उसकी वैल्यू, उसका जो नुकसान हुआ वो तकरीबन इनको यहाँ पे ये हुआ। तो ये दो पोर्टफोलियो देखिए कितने अच्छे हैं, एक जो बिलीव कर रहे थे, दूसरे भी बिलीव करते, लेकिन वो टाइम पे कुछ ऐसी चीज़ें आ गई कि उनको वहाँ से उसको सेल आउट करना पड़ा। पर ये चीज़ें दिखाती है कि लॉन्ग रन पे bitcoin आपको कितनी ज़्यादा जो है प्रॉफिट दे के जा सकता है। इसके बाद अगली चीज़ बात करेंगे इथीरियम की, फिर आते हैं bitcoin के ऊपर। इथीरियम की भी कई सारी चीज़ें चल रही है, जो शंघाई अपग्रेड हुआ है उसके बाद प्राइस स्काई रॉकेट बना है यहाँ पे, और इथेरियम का प्राइस करीब इक्कीस हज़ार तीस को टच करके आया है। करंटली जब मैं वीडियो बना रहा हूँ दो हज़ार नब्बे पे ये चल रहा है। कई सारे अपडेट चल रहे हैं कि इथीरियम का जो सेलिंग का प्रेशर है वो हमें आने वाले टाइम में मार्केट में देखने को मिल सकता है। एक और आया अपडेट यहाँ पे वेल अलर्ट ने डाला है, इसने डाला है कि एक एड्रेस है 7.7 ईयर ओल्ड, उसका जो है हलचल हुई है और एक्टिवेट होता हुआ दिखाई दिया, जिसके पास करीब 7,900 इथीरियम है। नंबर बहुत बड़ा नहीं है और ऐसा नहीं है कि इथीरियम सेल आउट होने से कुछ हो जाएगा। कुल मिला के बात यह कि ऐसे एड्रेसेस जिनके पास इथीरियम पड़े हुए थे वो अब यहाँ पे धीरे धीरे एक्टिवेट हो रहे हैं। और जो रैली आई है इथीरियम इथीरियम में यहाँ पे, ये अगर आप देखेंगे उन्नीस हज़ार से टाइम भी नहीं लगा इसको इक्कीस हज़ार के करीब यहाँ पे जाने में, तो एक यहाँ से करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। और उसका एक स्पेसिफिक और रीज़न ये भी है कि bitcoin की अगर आप करंट चार्ट में देखें तो पहले तो मैं आपको वन डे चार्ट में लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो ये ट्रेंड लाइन है जो हम लोगों ने बनाई थी। bitcoin बिल्कुल इसको फिलहाल सपोर्ट, यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो ये ट्रेंड लाइन परफेक्टली जो है रेजिस्टेंस का यहाँ पे काम कर रही है और ये आज से नहीं कर रही है। अगर आप पीछे भी देखेंगे ना ये जनवरी महीने से कर दी, हम लोगों ने पहले भी इसके बारे में बात करी थी। फोर आवर चार्ट में गाइज अगर हम लोग बात करें ना तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है हेड एंड शोल्डर, ये आप देख सकते हैं। ये कुछ कुछ अभी बन रहा है, पूरा नहीं हुआ है। अगर आप देखेंगे तो ये इस तरीके से एक पैटर्न जो है यहाँ पे बन रहा है। तो अगर ये पैटर्न यहाँ पे बनता है, वीकेंड में दिक्कत है क्योंकि वॉल्यूम भी कम रहता है, तो हम लोग एक बार ये लेवल को ज़रूर टेस्ट कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट इस पे गाइज ये रहेगा, मैं एक बार पेन ले लेते हैं, हाँ इंपॉर्टेंट जो है वो ये रहेगा कि इस जगह पे आने के बाद bitcoin अगर यहाँ आता है सपोर्ट मिलेगा नहीं मिलेगा, या फिर ये इधर के लेवल पे भी, इवन ये वाला लेवल भी इंपॉर्टेंट है, जो ये वाला लेवल भी रहेगा ना कि दोबारा अगर ये पैटर्न बनता है ये वाले एरिया पे आके bitcoin को अगर सपोर्ट मिलता है, यहाँ पे नीचे नहीं आता है, तो फिर ये इधर से ऊपर की तरफ रिवर्सल ले सकता है। और वहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा कि ये ट्रेंड लाइन के साथ फिर से क्या होगा। मेरे हिसाब से मैंने पहले भी आपको बोला, आइडियली bitcoin ने जो पंप लिया उसके बाद एक छोटा करेक्शन यहाँ पे चाहिए ऊपर रैली के लिए, और अगर ये पैटर्न यहाँ पे फुलफिल हो जाता है तो मेरा मानना है अगर हम लोग इस लेवल पे आते हैं और यहाँ से उम्मीद है कि सपोर्ट मिलेगा तो फिर ये ऊपर की तरफ यहाँ पे आता हुआ दिख सकता है। पहले तो है ये इंपॉर्टेंट पैटर्न एक बार यहाँ पे बने, क्योंकि अगर head and shoulder pattern bitcoin के लिए बनता है तो उसका इंपैक्ट इथीरियम पे भी देखने को मिलेगा। तो जो इथीरियम की रैली आई है वो टाइम पे अगर मैं देखूँ तो ये जो ट्रेंड लाइन है, अगेन ये इथीरियम में भी एक ट्रेंड लाइन थी जो फॉलो हो रही है, ये भी जनवरी से bitcoin के हिसाब से ही हम लोग देख रहे हैं। तो ये ट्रेंड लाइन जो है थोड़ी मैं इसे लंबी आगे कर देता हूँ, तो हमें यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल सकता है उन्नीस हज़ार के नियर अबाउट। और अगर मैं थोड़ा सा बड़े लेवल पे बात करूं तो इथीरियम का जो मेजर सपोर्ट है अभी वो इसको मिल रहा है सत्रह हज़ार, सत्रह सौ सत्ताईस पे, हज़ार नहीं सॉरी। और रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो एक रेजिस्टेंस का 2183 पे और एक इंपॉर्टेंट है 2343 पे। खैर इससे ऊपर मैं अभी नहीं जा रहा हूँ, मुझे नहीं लगता अभी हमें आने वाले दिनों में ये चीज़ देखने को मिलेगी, क्योंकि और यूएस की तरफ से फिर से नेक्स्ट वीक में, नेक्स्ट वीक नहीं दो वीक बाद और डेटा आने वाला है और थोड़ा सा इस पंप के बाद हल्का फुल्का करेक्शन भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट फिलहाल वीकेंड पे मैं ये नज़र है कि ये पैटर्न हमारा बनेगा कि नहीं बनेगा, फुलफिल हो रहा है नहीं हो रहा है। नॉर्मली वॉल्यूम नहीं आता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना तो वॉल्यूम थोड़ा ड्रॉप होना स्टार्ट हो गया वीकेंड की वजह से। अगर मैं करंटली बात करूं, एक बार रीलोड कर लेते हैं, कुछ डेटा अपडेट हुआ है, देखिए 5.583% का जो चेंज है वो ऑलरेडी हो चुका है। सैटरडे है, अभी धीरे धीरे वॉल्यूम हमें और कम होता हुआ दिखाई देगा यहाँ पे, तो एक उम्मीद है कि थोड़ा हम लोग नीचे की तरफ यहाँ पे आ सकते हैं। और इथीरियम पे सेलिंग प्रेशर के बारे में जो बात है वो अब थोड़े टाइम बाद ही पता चलेगा। कई चीज़ें हैं कि वो नहीं होगा, कहीं पे चीज़ें हैं कि होगा। और दूसरी चीज़ है कि अगर इस तरीके के और वॉलेट जो इतने साल से डीएक्टिवेट पड़े हुए थे, अब वो सडनली अगर एक्टिवेट होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि वो कुछ ना कुछ तो सेल करके यहाँ पे जाएंगे, जिसका प्रेशर इथीरियम पे ज़रूर हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। तो ये देखा इस अपडेट्स जो फिलहाल अभी चल रहे हैं। एक बार क्विकली अगर हम लोग बात करें क्रिप्टो एनालिसिस की, तो अगर नीचे आए थोड़ा सा, fear and greed index same जगह पे है, ग्रीड पे ही है 68 पे, सेंटीमेंट है सेल की तरफ, हीट मैप बीटीसी 1.13% और इथीरियम 1.3% डाउन जो है वो फिलहाल यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ये दो चीज़ों के बारे में, microstrategy टेस्ला के बारे में आप लोगों के क्या ओपिनियन है ज़रूर मुझे एक बार कमेंट बॉक्स पे भी ये भी बताइएगा। तो ये था इस वीडियो पसंद आया आपको, इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बाकी दिन भर कुछ अगर अपडेट रहा जो हमें डिस्कस करना होगा तो आप जानते हैं हम डिस्कस करेंगे टेलीग्राम चैनल पे, जिसके लिए टेलीग्राम का चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.